राम राम किसान भाइयों। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं इस साल जो किसान भाइयों ने दवाई छांटी थी, लेकिन पानी ना गिरने के कारण जो चारा था वो नहीं जला और किसान भाई परेशान हो गए इस साल दवाई छांट छांट कर। लेकिन दोस्तों, आप देख सकते हैं इस खेत में जो दवाई छांटी है वो दवाई का नाम है टेक फ्लेक्स और इस खेत में अभी आठ दिन हो चुके हैं दवाई डाले और आप देख सकते हैं ये चारा इस प्रकार जला है। लेकिन हम आपको बता दें, ये चारा सिर्फ ऊपर से ही जला है, नीचे से नहीं जला है। इसलिए किसान भाइयों, हमने आपको बता दिया कि आप किस प्रकार से दवाई छांट रहे हैं या नहीं, हमें नहीं पता। लेकिन आप देख सकते हैं इस खेत की ये हालत है, वापस नीचे से फूट रहा है। उसके कारण दोस्तों, यानी कि कोई भी ज़्यादा फ़ायदा नहीं होने वाला है। इसलिए दोस्तों, आप ऐसी गलती ना करें। अगर आपको दवाई छांटनी है तो कोई दूसरी दवाई छांटें, वरना टेक फ्लेक्स, फिजी फ्लेक्स, रेमेडियो ये दवाई दोस्तों आती हैं, ये सिर्फ छोटे छोटे चारे को ही पूरी तरह से भस्म करती हैं, वरना इस वक्त छांटने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। हालांकि सोयाबीन में कोई भी घाटा नहीं है, सोयाबीन में के पत्ते भी ठीक है, फल भी ठीक है, लेकिन जो चारा है वो सिर्फ ऊपर से ही सड़ा है, नीचे से वापस फूटना चालू हो गया है। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगे तो अपने दोस्तों को भी शेयर ज़रूर करें ताकि वे भी अपने पैसे बचा सकें, क्योंकि इस दवाई से इस वक्त अगर आप छांटोगे तो कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला है, सिर्फ आपको परेशान होना है और पैसे बर्बाद करना है। इसलिए दोस्तों, आप जो फ्लेक्स नाम की दवाई आती है वो इस वक्त ना छांटें। और अगर आपको कोई भी दवाई चारे की इस वक्त छांटनी है तो आपको डबल लेनी होगी, जिसके कारण दोस्तों जो चारा आपका बड़ा हो गया है वो जल सकता है, वो नहीं भी जल सकता है। इसलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी लेके। जब तक के लिए राम राम।